स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज क्लास बारह के रसायन विज्ञान चैप्टर चार, चैप्टर का नाम है रासायनिक बलगतिकी का यह सातवां भाग है। यदि इसके पिछले भाग आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में आल वीडियो है, वहाँ से जा कर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इस भाग में आज हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं और रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार के होते हैं, तो आज की वीडियो में बताया जाएगा। तो आप लोग एक एक लाइन को अच्छे से समझिए, जहां भी आप लोग को दिक्कत हो वहां तुरंत कमेंट कीजिए। तो रासायनिक अभिक्रिया क्या है, तो इसका उत्तर है कि वह क्रिया जिसके द्वारा अभिकारक उत्पाद में बदलता है। अभिकारक किस में बदलता है? उत्पाद में बदलता है, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। तो इसका जो उत्तर है आप लोग भी अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट करते चलिए। तो लिख देंगे वह क्रिया क्रिया जिसके द्वारा जिसके द्वारा अभिकारक अभिकारक उत्पाद में बदलता है। किसमें? उत्पाद में बदलता है, उत्पाद में बदलता है, उसे उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं कहते हैं। तो परिभाषा कितना आसान है, वह क्रिया जिसके द्वारा अभिकारक जो है किसमें बदलता है, उत्पाद में बदलता है, उसे रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। अब पढ़ेंगे हम लोग वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार। मतलब वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पे लिख लेंगे वेग के आधार पर रासायनिक अभिक्रिया जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं। तो यहाँ लिख देंगे वेग के आधार पर आधार पर रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया तीन प्रकार के होते हैं। रासायनिक अभिक्रिया कितने प्रकार के? तीन प्रकार का होता है, का होता है। तो पहला का नाम क्या है, दूसरा नाम और तीसरा नाम पहले नोट कर लेंगे और एक एक परिभाषा को भी समझेंगे। तो पहला का नाम याद रखेंगे, पहला यहाँ नोट करेंगे, दूसरा और यहाँ पर तीसरा। तो पहला का नाम है तीव्र अभिक्रिया। क्या नाम है? तीव्र अभिक्रिया, तीव्र अभिक्रिया हो जाएगा। और दूसरा का नाम है अतिमंद, अतिमंद अभिक्रिया, अभिक्रिया, अभिक्रियाएं लिख सकते हैं। और यहाँ तीसरा जो है मंद अभिक्रिया। क्या नाम है? मंद अभिक्रिया। तो यह तीन प्रकार के जो हैं क्रिया हैं। तो तीनों का नाम पहले अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। तीव्र अभिक्रिया, अतिमंद अभिक्रिया और तीसरा का नाम है मंद अभिक्रिया। अब हम लोग समझेंगे तीव्र अभिक्रियाएं क्या हैं। तो अब यहाँ नोट कर लेंगे तीव्र अभिक्रियाएं। परिभाषा बहुत आसान है, बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिए वीडियो पर, और परिभाषा को जब लिखते रहेंगे तो और भी अच्छा रहेगा, जिससे आपको याद तुरंत हो जाएगा। तो तीव्र नाम से ही है कि वे अभिक्रिया जो तुरंत, तीव्र मतलब तेजी से, तो वे अभिक्रिया जो तुरंत संपन्न हो जाती हैं तीव्र अभिक्रिया कहलाती हैं। तो यहाँ नीचे नोट लिख लेंगे, वे अभिक्रिया, वे अभिक्रिया जो तुरंत, जो तुरंत संपन्न हो जाती हैं, तुरंत क्या होती हैं, संपन्न हो जाती हैं, हो जाती हैं, उसे तीव्र अभिक्रिया कहते हैं, उसे तीव्र अभिक्रिया, अभिक्रियाएं कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा पहला कितना आसान है। वे अभिक्रियाएं जो तुरंत संपन्न हो जाती हैं उसे तीव्र अभिक्रियाएं कहते हैं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में लिखना चाहते हैं तो जैसे आयन, जो आयन से जो क्रिया होती है वह तुरंत संपन्न हो जाती हैं, तो आयन द्वारा क्रिया यहाँ लिख सकते हैं कि आयन द्वारा क्रिया, आयन द्वारा क्या लिख सकते हैं? क्रिया। अगर आयन द्वारा जो क्रिया होती है वह क्रियाएं क्या होती हैं? तुरंत क्या होती हैं? संपन्न हो जाती हैं। तो तीव्र अभिक्रिया के बारे में आप लोग समझ लिए होंगे कि वे अभिक्रिया जो क्या होते हैं, तुरंत संपन्न हो जाती हैं, उसे तीव्र अभिक्रियाएं कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे अतिमंद अभिक्रिया। अतिमंद अभिक्रिया क्या है? अति मंद अभिक्रिया नाम से ही आप समझ जाएंगे कि अतिमंद अभिक्रियाएं का मतलब क्या है, कि यह जो क्रिया होता है अतिमंद मतलब बहुत धीमी गति से, माने वे क्रियाएं जो कई महीने लग सकते हैं या कई वर्ष भी लग सकते हैं। तो अतिमंद मतलब धीरे धीरे क्रिया होती हैं, उसे क्या कहेंगे? अतिमंद अभिक्रियाएं कहते हैं। तो इसका उत्तर भी आप नीचे अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अब इसका उत्तर होगा वे अभिक्रियाएं, वे अभिक्रियाएं, वे अभिक्रिया, वे अभिक्रिया जिनको होने में, जिनको होने, होने में महीनों, महीनों या वर्षों लगते हैं, महीनों या वर्षों लगते हैं, लगते हैं, उसे अतिमंद, अतिमंद अभिक्रिया कहते हैं, अतिमंद अभिक्रियाएं कहते हैं, कहते हैं। तो कितना आसान है, वे अभिक्रिया जिनको होने में महीनों या वर्षों लगते हैं उसे अतिमंद अभिक्रियाएं कहते हैं। इसे बहुमंद अभिक्रिया भी कहा जाता है। तो यहाँ लिख सकते हैं इसे बहुमंद, बहुमंद अभिक्रिया भी कहते हैं, बहुमंद अभिक्रिया भी कहते हैं, कहते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि जो अभिक्रिया होगा वो क्या होगा, महीनों लग सकते हैं, वर्षों लग सकते हैं। तो यह इसका उदाहरण क्या है, तो इसका उदाहरण लिख सकते हैं, जैसे जैसे हो जाएगा उत्प्रेरक के अनुपस्थिति में, मतलब इसमें उत्प्रेरक नहीं होगा। उत्प्रेरक क्या होता है? वे उत्प्रेरक वे पदार्थ होते हैं जो अभिक्रिया को वेग को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे उत्प्रेरक क्या है, उत्प्रेरक कितने प्रकार के होते हैं। आगे अगला पाठ में हम लोग को मिलेगा उत्प्रेरक। तो उत्प्रेरक का अगर आप नहीं जानते हैं तो अगले चैप्टर में आप लोग जरूर जान जाएंगे। तो उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में, उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में मतलब उत्प्रेरक यहाँ पर नहीं है, अनुपस्थिति मतलब उत्प्रेरक यहाँ पे क्या है, नहीं है। अनुपस्थिति में हाइड्रोजन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के संयोग से, के संयोग से, संयोग से जल का निर्माण होना, का निर्माण होना। तो इसका अर्थ यह हुआ कि यहाँ उत्प्रेरक अगर अनुपस्थित है तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जब संयोग होता है तो जल बनता है, लेकिन क्या है, अधिक समय लगता है जिसके द्वारा यह जल बनता है। अगर उसमें उत्प्रेरक काम करता है, उत्प्रेरक के उपस्थित में काम होता है तो यह क्रिया क्या होता है, तुरंत संपन्न हो जाती। तो यहाँ उत्प्रेरक क्या है, अनुपस्थिति है, और यहाँ जल जब बनेगा, हाइड्रोजन जब ऑक्सीजन को मिलाते हैं तो क्या बनता है, जल बनता है। लेकिन यह जो जल बनेगा वह क्या लगेगा, समय लगेगा। समय के द्वारा ये आपका अधिक समय लगेगा, जिसके द्वारा यह क्रिया कौन होगा, अतिमंद अभिक्रिया होगा। तो समझ में आ गया होगा। तो इसे उत्तर को अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे मंद अभिक्रिया। अब मंद अभिक्रिया क्या है, अब इसके बारे में समझेंगे। अब अब यहाँ नोट कर लेंगे मंद अभिक्रिया। मंद मतलब धीमी गति से होगा, मंद अभिक्रियाएं। तो लिख लेंगे वे अभिक्रिया जिनके पूर्ण होने में क्या है, तीव्र अभिक्रिया से तो अधिक होगा तथा अतिमंद अभिक्रिया से क्या होगा, कम समय लगता है। तो यहाँ लिख देंगे वे अभिक्रिया, वे अभिक्रिया अभिक्रिया जिनको जिनको पूर्ण होने में पूर्ण होने में होने में तीव्र अभिक्रिया से, तीव्र अभिक्रिया तीव्र अभिक्रिया से अभिक्रिया से कम, तीव्र अभिक्रिया से क्या कम तथा तथा अति मंद अभिक्रिया से, अति मंद अभिक्रिया से से अधिक अधिक समय अधिक समय लगता है। तो समझ में आ गया होगा ये भी मंद अभिक्रिया क्या है। वे अभिक्रियाएँ जिनको पूर्ण होने मतलब पूरा होने में तीव्र अभिक्रिया से क्या होगा कम तथा अतिमंद अभिक्रिया से क्या होगा अधिक समय लगता है, उसे क्या कहेंगे, उसे मंद अभिक्रिया कहते हैं, उसे मंद अभिक्रिया कहते हैं, अभिक्रियाएँ कहते हैं। तो परिभाषा कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए और आप लोग परिभाषा को नोट करते भी चलिए। तो अब मंद अभिक्रिया क्या इसका उदाहरण है, अब उदाहरण के बारे में समझेंगे। तो अब यहाँ उदाहरण लिख लेंगे। जब हाइड्रोजन और आयोडीन जब यहाँ पे जो गर्म किया जाएगा तो यह बनेगा हाइड्रोजन आयोडाइड। तो यह जो क्रिया होगा अति मंद से क्या होगा अधिक लगेगा और तीव्र अभिक्रिया से क्या है कम होगा। तो यह अभिक्रिया जो क्या है मंद अभिक्रिया में आएगा कि जब हाइड्रोजन और आयोडीन को मिलाया जाएगा तो हाइड्रोजन आयोडाइड बनता है और यह जो क्रिया होगी मंद अभिक्रिया होगी। तो समझ में आ गया होगा उदाहरण इसका भी। तो अब हम लोग पढ़ेंगे आणविकता के आधार पर अभिक्रिया का प्रकार। अब यहाँ नोट कर लेंगे। अब आणविकता के आधार पर आधार पर अभिक्रिया के प्रकार, अभिक्रिया के प्रकार।
तो आणविकता के आधार पर अभिक्रिया कितने प्रकार के होते हैं? तो याद रखिएगा, आणविकता के आधार पर जो अभिक्रिया होते हैं वह तीन प्रकार के होते हैं। तो यहाँ लिख देंगे, आणविकता के आधार पर आधार पर अभिक्रिया अभिक्रिया तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। अब तीन प्रकार के होते हैं तो तीनों का पहले नाम नोट करेंगे और तीनों की परिभाषा को अच्छे से समझेंगे। एक, दो और यहाँ लिखेंगे तीन। तो पहला का नाम है एका एकाणुक अभिक्रिया अभिक्रिया। और दूसरा नाम है द्वि अणुक अभिक्रिया, यहाँ लिख देंगे द्वि अणुक अभिक्रिया। और तीसरा का नाम है, तीसरा का नाम तो आप खुद जान गए होंगे आप लोग, क्या होगा? त्रिक अणुक अभिक्रिया। तो क्या है, आणविकता के आधार पर अभिक्रिया कितने प्रकार के होते हैं? तो आणविकता के आधार पर अभिक्रिया जो है तीन प्रकार के, एका एका अणुक अभिक्रिया, द्वि अणुक अभिक्रिया और त्रिक अणुक अभिक्रिया। तो आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा ज़रूर आप लोग कमेंट कीजिए। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को ऑप्शन को आप लोग ओके कर लीजिए, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो इसका मैसेज तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो आज का वीडियो जो है इतना ही रहेगा। कल के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एका अणुक अभिक्रिया क्या है, द्वि अणुक अभिक्रिया क्या है और त्रिक अणुक अभिक्रिया क्या है। तो कल शाम को सात बजे वीडियो देखना न भूलिए। प्रतिदिन ये शाम को सात बजे जो है लाइव क्लास चलता है। तो आज का वीडियो इतना ही, कल मिलते हैं सात बजे, तब तक के लिए नमस्कार।